इस वीडियो क्लिप को देखो जहाँ पर एक सैटेलाइट व्यू नजर आ रहा है। अगर हम घरों की प्लानिंग को देखें, उनके शेप्स को देखें, तो ये काइंड ऑफ इंडिया के जैसे दिख रहा है, लेकिन एक्चुअल में ये इंडिया नहीं है, ये चाइना का बीजिंग शहर है और इसके पास के कुछ इलाके हैं। यही चीज अगर हम शंघाई में भी जाए तो सिमिलर एक पैटर्न देखने मिलता है। लेकिन ये मैं आपको बता क्यों रहा हूँ, मुझे कुछ समय से ये सवाल जरूर पूछे जाते हैं कि हमारे देश के अंदर प्लानिंग बहुत ज्यादा खराब है, स्पेशली सिटीज के अंदर, और क्या इन चीजों से हम राहत पा सकते हैं, क्या फ्यूचर में प्लानिंग चेंज होगी। और एक चीज समझाने में मुझे बहुत दिक्कत फेस करनी पड़ रही है, वो ये है कि जनरली जब पुराने देशों के अंदर प्लानिंग की हम बात करते हैं तो उसके अंदर इंप्रूवमेंट्स हो पाते हैं, पूरी तरीके से अपग्रेडेशन या पूरी तरीके से रीहॉलिंग हम देख नहीं सकते। अगर हम चाइना की बात करें तो तकरीबन 40 साल पहले हमारे देश बराबर थे। चाइना भी बहुत ही ज्यादा पुरानी सिविलाइजेशन है, जितनी हमारी हिस्ट्री है वैसे उनकी भी एक बहुत पुरानी हिस्ट्री है, और इसके कारण उनके यहाँ पे भी ऐसे शहर है जो हजारों साल पुराने हैं, उस जमाने के रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से बनाए गए थे। गरीब जब देश था तब उस समय पर भी प्लानिंग खराब होते हुए नजर आए इन देशों के अंदर, लेकिन जैसे जैसे चाइना डेवलप हुआ, पैसे आते गए, बेटर स्टैंडर्ड्स डेवलप हुए, तो वैसे वैसे हमें ये शहर जो है वो एक्सपांड होते हुए नजर आए, और जो एक्सपांडेड नए एरियाज थे वो वर्ल्ड क्लास बने। धीरे धीरे ये जो एक्सपांडेड एरियाज थे यही मेन बड़ी सिटीज बन गई, और जो पुराने एरिया थे शहरों के और शहरों के आसपास के जो गाँव वगैरह थे वो काइंड ऑफ वैसे ही रहे। हालांकि ग्राउंड लेवल इंप्रूवमेंट वहां पर आई, लेकिन स्ट्रक्चरली और प्लानिंग के हिसाब से वो वहीं पे अटके हुए हैं। इसका मतलब क्या, देखो प्लानिंग का मतलब हमेशा जो है, स्पेशली हमारी जो इंडियन ऑडियंस है वो ये समझती है कि एकदम अमेरिका जैसे एकदम बढ़िया बढ़िया सड़कें, बड़े बड़े रोड्स, एकदम इंडिविजुअल हाउसेस, सब कुछ बढ़िया, पार्किंग ब्रेकिंग सब जो है वो अच्छा प्लानिंग होता है। लेकिन अच्छा प्लानिंग हमेशा अमेरिकन स्टैंडर्ड्स नहीं होते। अच्छे प्लानिंग के अंदर cleanliness, proper drainage, proper electricity, दूसरे services, access to public infrastructure, access to public transport, ये सब चीज़ें काउंट होती है। टेढ़े मेढ़े घर बनाने से कोई शहर अनप्लान्ड नहीं बन जाता, लेकिन किसी शहर के अंदर गंदगी, एक्सेस नहीं होना, अपॉर्चुनिटीज ना होना उस शहर को ज़्यादा खराब बनाती है। और इसलिए जब हमारा देश विकसित भी होगा तब भी हमें ऐसे पॉकेट्स देखने मिलेंगे देश के हर कोने के अंदर जब प्लानिंग हमें अमेरिकन यूरोपियन स्टैंडर्ड्स के हिसाब से देखने में नहीं मिलेगी। इनफैक्ट यूरोपियन स्टैंडर्ड्स के अंदर भी आज भी ऐसे कई पॉकेट्स हैं जहाँ पर आपको पुराने विलेजेस देखने मिलते हैं। बस जो ब्रांड न्यू बने इलाके हैं, जो नए इलाके हैं या ऐसे इलाके जो बहुत इंपॉर्टेंट है, उनका ही मेजर ओवरहॉलिंग या न्यू डेवलपमेंट हमें होता हुआ नजर आता है। और अगला सवाल इसका जैसे ये कि भारत में किस तरीके से ये चीजें प्ले आउट करी है आने वाले समय में, तो शुरू करते हैं। देखो यहाँ पर एक पर्सपेक्टिव समझते हैं। करेंटली हमारे देश की जो सिटीज है वो पॉपुलेशन के हिसाब से तो बड़ी है, लेकिन हमारे देश के अंदर जो ग्रोथ पोटेंशियल है, जितनी हमारी जनसंख्या है और जितनी एक डेवलप देश के लिए जनसंख्या होनी चाहिए अर्बन सेंटर्स में, उससे काफी कम है। तो धीरे धीरे हमें आने वाले समय में नए शहरों की डेवलपमेंट बहुत बड़े लेवल पे होते हुए नजर आएगी। और जो आज एक छोटे छोटे आइडियलिस्टिक पॉकेट्स हमारे यहाँ पर बने हैं और वो भी उस जमाने की जीडीपी के साथ जो काफी कम थी, वो हमें आगे और बढ़ते हुए नजर आएंगे। एक टाइमलाइन की तरफ मैं आपको ले चलता हूँ। आजादी के तुरंत बाद हमें चंडीगढ़ जैसे शहर बनते हुए नजर आए। पहले ये बहुत छोटे थे, एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पज के हिसाब से थे, लेकिन धीरे धीरे आज एक प्रॉपर बिग सिटी है जिसको हम एक्चुअली सिटी काउंट कर सकते हैं। नवी मुंबई भी जब शुरू हुआ था तब इसके बारे में कोई सोचा गया नहीं था, लेकिन ये चाहे चंडीगढ़ जितना सुंदर क्यों ना हो, लेकिन चंडीगढ़ से ज्यादा इकोनॉमिकली एक्टिव, ज्यादा बड़ा और ज्यादा लोगों को होस्ट करने वाला शहर है। इसलिए सिग्निफिकेंस के हिसाब से बात करें तो नवी मुंबई चंडीगढ़ से भी बड़ा शहर बनता है। और अगर इसके अभी एक लेवल हम और ऊपर जाए तो हमें देखने मिलते हैं ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी स्टैंडर्ड्स, क्योंकि इकोनॉमी और बेहतर बन गई है। Cyber city, GIFT City, BKC Mumbai, इन जैसे शहर। लेकिन यहाँ पर हम इनको शहर भी काउंट नहीं करते, हम इनको बस छोटे छोटे टुकड़े काउंट करते हैं, एरियाज काउंट करते हैं, रीजन्स एंड लोकेशंस काउंट करते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली आज ये बहुत छोटी है। लेकिन क्या फ्यूचर में ये सेम चीज़ रहेगी? अब इकोनॉमी हमारी पहुंच रही है ऊपर, स्टैंडर्ड इसके लिए ऊपर जा रहे हैं और हम नए शहर बना रहे हैं। उम्मीद ये रहेगी कि जो भी न्यू सिटीज प्लान है, जिसके अंदर मैं भी कुछ नाम भी लूंगा, जहां पर प्रॉबेबली चीजें सबसे ज्यादा होते हुए नजर आएगी, वो हमें ग्लोबल स्टैंडर्ड्स के सिटीज बनते हुए नजर आएगी। फॉर एग्जाम्पल मुंबई 3.0, यहाँ पर आने वाली डेवलपमेंट एक अच्छे इकोनॉमी में होगी, जिसकी वजह से जो बिल्डिंग्स बनेगी, जो प्लान्स का इस्तेमाल किया जाएगा, वो मॉडर्न स्टैंडर्ड्स के हिसाब से होगा। नवी मुंबई 3.0 को पूरे के पूरे ग्लोबल टर्म्स में मुंबई ही काउंट करेंगे लोग। वहां पे लोग बोलेंगे नहीं कि मुंबई 3.0 जा रहा हूँ फिर वहां से मुंबई जाऊंगा, वहां पे लोग उसको मुंबई ही डिफाइन करेंगे। जैसे आज शंघाई और बीजिंग के भी कई आसपास के शहर एनगल्फ हो चुके हैं जो न्यूली डेवलप हुए हैं वैसे। और सिमिलर चीज जो है कुछ और जगह देखने मिलेगी, येडिया या वाई ई डी आई है, यमुना एक्सप्रेसवे डेवलपमेंट अथॉरिटी, ये यहाँ पर बहुत ही ज्यादा वेल डेवलप तरीके से industrial, residential, commercial and IT areas को प्लान कर रही है। और इनके पास में जो लैंड वगैरह है वो भी इनक्रेडिबल है। GIFT City को अगर हम देखें तो यहाँ पर भी जो आने वाले समय की प्लानिंग है वो बहुत ही ज्यादा बड़ी है। और कुछ सालों बाद में होगा ये कि ये जो शहर है, इनके अगर आप गूगल पे इमेजेस सर्च करोगे या जो भी उस समय पर होगा, तब आपको पहले जो डेवलप वाले ये नए पार्ट्स होंगे उनके फोटोज नजर आएंगे। GIFT City बहुत बड़ा होगा, लेकिन अहमदाबाद की जगह पर वो दिखने लगेगा, पूरा वाई डी आई अंदर के जो नया नोएडा वगैरह होगा वो चीजें दिखने लगेगी। और नवी मुंबई 3.0 जैसे वो डेवलप होता है तब 15-20 साल का प्रोजेक्ट होगा, लेकिन बेसिकली डेवलपमेंट एंड प्लानिंग हमें इस तरीके से भारत में होते हुए नजर आएगी। और जो गांव शहर हमारे हैं छोटे वाले, वहां पर हमें बेटर क्वालिटी कंस्ट्रक्शन देखने मिल सकता है, better access to water resources, electricity and दूसरे नीड्स देखने मिल सकती है, जो कि लोगों की लाइफस्टाइल को बहुत बेहतर बनाएगा, चाहे उनके घर अमेरिका के जैसे सिमेट्रिक क्यों ना हो, और वो होना जरूरी भी नहीं है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो जो है थोड़ा एक अलग तरीके की लगी होगी। मुझे कमेंट सेक्शन में अपने ओपिनियन जरूर बताना। मिलेंगे अगले वीडियो में।